मार्केट में एक न्यू टाइप का बॉन्ड आया है जिसे हम Sovereign Green Bonds कहते हैं। यहाँ पर ये बॉन्ड आज के समय में पहली बार ओपन हो रहा है हमारे भारत देश में और इसका जो ऑक्शन है वो 19 जनवरी से स्टार्ट हो चुका है और ये ऑक्शन अगले 25 तारीख तक चलेगा। यहाँ पर कई लोग जो बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करते हैं, खासकर Government Bonds में और खासकर Sovereign Gold Bonds में, वो Sovereign Green Bonds को लेकर काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है। यहाँ पर क्योंकि ये मार्केट में एक नया इंस्ट्रूमेंट है इन्वेस्टमेंट के लिए और कुछ लोगों के लिए नॉलेज के लिए, इसलिए कई लोग यहाँ पर एक्साइटेड है। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट डिटेल्स बताने वाला हूँ इन Sovereign Green Bonds के बारे में। तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि यहाँ पर आपको कंप्लीट डिटेल समझ में आ सके। इस वीडियो में मैं आपको नॉलेज पर्पज़ से भी बताऊंगा, इसके अलावा अगर आप इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच रहे हैं उसके हिसाब से भी बताऊंगा, इसलिए आप वीडियो के अंत तक बने रहें। तो यहाँ पर सबसे पहले तो आपका ये जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है कि बॉन्ड्स होते क्या हैं। यहाँ पर बॉन्ड्स नॉर्मली एक डेप्ट इंस्ट्रूमेंट है जहाँ पर नॉर्मली इन्वेस्टर से पैसा लिया जाता है सरकार के तरफ से या फिर बड़े-बड़े कंपनियों की तरफ से। नॉर्मली जैसे आप किसी पर्सन को लोन का पैसा दे रहे हैं तो आप और उस पर्सन के बीच में एक एग्रीमेंट हो जाता है जहां पर कई सारे शर्तें तय किए जाते हैं, जैसे कि इंटरेस्ट कितना दिया जाएगा, इसके अलावा कब कब इंटरेस्ट पेमेंट होगा, इसके अलावा जो आपका लोन का पैसा है वो कब वापस किया जाएगा। ये सारे एग्रीमेंट के डिटेल्स, कॉन्ट्रैक्ट डिटेल्स एक बॉन्ड में होते हैं। उसी तरीके से ये बॉन्ड्स भी है, बस अंतर इतना है कि आप जब पेपर फॉर्म में बॉन्ड्स को बनाते हैं तो उसका डिस्ट्रॉय होने का चांसेस है, लेकिन यहाँ पर ये जो बॉन्ड्स होते हैं सरकारी बॉन्ड्स, ये डिजिटल फॉर्म में इशू किए जाते हैं और इनका जो पूरा इशुएंस का डिटेल्स है और जो भी इशुएंस का प्रोसीडिंग्स है वो सारा कुछ RBI कहती है। तो ये होते हैं बॉन्ड्स। अब यहाँ पर देखिए एक सॉवरेन वर्ड भी है, इसका मतलब होता है सरकारी। मतलब यहाँ पर ये हो जा रहा है कि ये जो पैसा बॉन्ड्स के जरिए सरकार ले रही है उस पर पूरे तरीके से गारंटी सरकार आपको दे रही है कि आपका पैसा डूबेगा नहीं। तो ये हो जाता है सॉवरेन का मतलब। यहाँ पर मार्केट में दो तरीके के नॉर्मली बॉन्ड्स होते हैं। एक तो होते हैं कॉरपोरेट बॉन्ड्स, जहाँ पर बड़ी-बड़ी कंपनियां आपसे या फिर बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से पैसा लेती है, और यहाँ पर दूसरी होती है Government Bonds, जहाँ पर सरकार बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस या फिर हम जैसे इन्वेस्टर से पैसा लेती है। नॉर्मली अभी तक मार्केट में सरकार रिटेल इन्वेस्टर से पैसा नहीं लेती थी पिछले कुछ तीन चार साल पहले तक, लेकिन जब से Sovereign Gold Bonds आया है तब से मार्केट में काफ़ी ज़्यादा क्रेज हो चुका है सरकार को पैसा देने के लिए। यहाँ पर अभी के समय ये जो Sovereign Green Bonds है ये सरकार इशू कर रही है कुछ प्री डिफाइंड पर्पसेस के लिए। जैसे आ, आप समझ लीजिए ये जो नॉर्मल बॉन्ड्स इशू किए जाते हैं सरकार की तरफ से, उन बॉन्ड्स का पैसा इस्तेमाल होता है कहीं भी।
वो पैसा हो सकता है इस्तेमाल हो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में, या फिर इस्तेमाल हो किसी सैलरी पेमेंट, जैसे कि बड़े बड़े एम्प्लॉयज़ के सैलरी पेमेंट, या फिर हो सकता है इस्तेमाल हो डिफेंस में। इसके अलावा इस्तेमाल हो कहीं भी, चाहे वो न्यू बिजनेसेस में इस्तेमाल हो या फिर पब्लिक इंटरेस्ट में इस्तेमाल हो। यहाँ पर ये काम होता है नॉर्मल बॉन्ड्स का। लेकिन जब हम यहाँ पर Green Bonds को देख रहे हैं तो इन Green Bonds का पैसा इस्तेमाल होगा सिर्फ ग्रीन एनवायरनमेंट के लिए। यहाँ पर एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको इसका एक फ्रेमवर्क भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर जैसे देखिए, मैं आपको ये फ्रेमवर्क दिखा रहा हूँ जो कि RBI की तरफ से इशू किया गया। इस फ्रेमवर्क में ये बता रहे हैं कि आपका या फिर जो बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस यहाँ पर अपना पैसा देंगे लोन के रूप में, उस पैसे का इस्तेमाल कहाँ होगा। तो देखिए यूज प्रोसीड्स में यहाँ पर डिटेल्स देखेंगे तो हमें पता चलेगा climate change mitigation, net zero objectives के लिए इस्तेमाल होगा, जैसे कि सोलर, विंड, बायोमास। इसके अलावा इंसेंटिवाइज किया जाएगा रिन्यूएबल एनर्जी के लिए फॉर द एडप्शन। फिर इसके अलावा देखिए energy efficiency, climate change mitigation, जैसे कि supporting public lighting improvements etcetera. इसके अलावा और भी कई सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं इन Green Bonds के इशू का। यहाँ पर सिंपल में आप जान लीजिए, ये जो Green Bonds इशू किए जा रहे हैं उसके लिए पहले से ही तय कर लिया जा रहा है कि ये पैसे कहाँ इस्तेमाल होंगे। जैसे कि एग्जाम्पल में मान लेते हैं, आप जब होम लोन के लिए बाज़ार में जाते हैं तो यहाँ पर आपको जो होम लोन मिलता है, आप उस लोन का इस्तेमाल सिर्फ होम बाइंग में करते हैं। ठीक उसी तरीके से इन Green Bonds को भी समझ लीजिए। यहाँ पर सरकार कह रही है कि जो पैसा सरकार की तरफ से उठाया जाएगा उस पैसे को पूरे तरीके से ये ग्रीन ऑब्जेक्टिव्स में इस्तेमाल करेंगे, मतलब जो इन्वायरमेंट फ्रेंडली कॉजेस होंगे उनमें इस्तेमाल करेंगे ये। यहाँ पर अभी तक क्या था कि नॉर्मली जितने ये बॉन्ड के जरिए पैसे उठाते थे, यानी कि हमारी भारत सरकार जो है, उनमें से कुछ पैसा ये ग्रीन प्रोजेक्ट्स में इस्तेमाल करते थे या फिर कहीं अलग चीज़ों में इस्तेमाल करते थे, लेकिन ये जो बॉन्ड है वो पूरा का पूरा ग्रीन प्रोजेक्ट्स में इस्तेमाल होगा। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि क्या पूरे दुनिया में हमारा भारत देश ही है जो Sovereign Green Bonds बोलकर कोई बॉन्ड इशू कर रहा है जो कि इन्वायरमेंट फ्रेंडली ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए। तो यहाँ पर मैं बोलूँगा नहीं, ऐसा नहीं है। मार्केट में पहले से ही कई सारे देश हैं जो Sovereign Green Bonds इशू कर चुके हैं। एग्जाम्पल्स में यहाँ पर मैं आपको डिटेल्स दिखाता हूँ। जैसे देखिए, ये है cumulative value of green bonds issued world wide. यहाँ पर आप देखिए, ये 2021 तक का डेटा है। यहाँ पर आपको पता चलेगा यूएसए है जो करीब 303 बिलियन डॉलर्स का Sovereign Green Bond इशू कर चुका है। उसके अलावा हमारा पड़ोसी देश चाइना भी है जो कि करीब 200 बिलियन डॉलर का Green Bond इशू कर चुका है। इसके अलावा फ्रांस है, जर्मनी है, फिर अलग-अलग नेशंस है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। यहाँ पर अगर आप एकदम नीचे जाएंगे तो ब्राज़ील जैसा डेवलपिंग कंट्री भी दिखेगा जो कि 10 बिलियन डॉलर का बॉन्ड्स इशू कर चुका है।
और ये जो डेटा है ये 2021 के डेटा के हिसाब से है। और हमारे देश में ये Sovereign Green Bonds पहली बार इशू किए जा रहे हैं एनवायरनमेंट को देखते हुए। यहाँ पर वर्ल्ड वाइड के हिसाब से ही सरकार भी हमारी चल रही है और Sovereign Green Bonds इशू कर रहे हैं। जैसे कि देखिए, अगर मॉनेटरी टर्म से हम देखेंगे तो हमें पता चलेगा इस इशू में लगभग 8000 करोड़ रुपए का Sovereign Green Bonds इशू किया जा रहा है। ये डेट है 27 जनवरी का। इसके अलावा एक और प्रेस रिलीज है जनवरी छः का। उस प्रेस रिलीज में सरकार कह रही है कि वो सोलह हज़ार करोड़ रुपए का Sovereign Green Bonds इशू कर रही है। यहाँ पर जैसे देखिए, एक तो हो गया पच्चीस जनवरी के डेट का ऑक्शन के हिसाब से और एक हो गया नौ फरवरी के डेट के हिसाब से। यहाँ पर दोनों डेट में आठ आठ हज़ार करोड़ रुपए का बॉन्ड्स इशू किया जा रहा है। यहाँ पर अगर डॉलर टर्म से हम समझे तो यहाँ पर कुल दो बिलियन डॉलर का बॉन्ड्स इशू किया जा रहा है। यहाँ पर क्योंकि सरकार अभी इनिशियल स्टेज में है Sovereign Green Bonds इशू करने में, इसलिए यहाँ पर अभी बस ट्रायल पर्पज से यहाँ पर Sovereign Green Bonds इशू किए जा रहे हैं। अब जैसे देखिए, अगर जनवरी 19 वाले डेटा को देखेंगे तो हमें पता चलेगा इस जनवरी के डेटा के हिसाब से जो 8000 करोड़ रुपए है उसे दो भागों में डिवाइड किया गया है, जैसे कि चार चार हज़ार करोड़ रुपए करके। यहाँ पर जैसे देखिए, एक जो है उसका मैच्योरिटी डेट है 2028 का और जो दूसरा बॉन्ड है उसका मैच्योरिटी डेट है 2033 का। मतलब एक है पाँच साल का बॉन्ड, एक है दस साल का बॉन्ड। यहाँ पर मैच्योरिटी मतलब हो गया कि जब इन्वेस्टर या फिर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस सरकार को पैसा देगी Green Bonds में, तो यहाँ पर इस पैसे को रिटर्न किया जाएगा पाँच साल बाद और दस साल बाद। अब यहाँ पर आपके दिमाग में डाउट आएगा, जैसे कि Sovereign Gold Bonds में यहाँ पर हमें इन्वेस्ट करने से या फिर कोई भी इन्वेस्ट करता है तो उन्हें 2.5 परसेंट तक का इंटरेस्ट मिलता है। इसके अलावा रिडम्पशन के समय में टैक्स बेनिफिट मिलता है। तो क्या कुछ ऐसा बेनिफिट यहाँ पर है Sovereign Green Bonds में? जैसे कि अगर यहाँ पर डिटेल में देखा जाए तो हमें पता चलेगा ये जो Sovereign Green Bonds है इसमें नॉर्मल इंडिविजुअल्स भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि नॉन कॉम्पिटिटिव बिड्स भी अलाउ किए जा रहे हैं। यहाँ पर जैसे कि नॉर्मल Government Bonds में पाँच परसेंट तक का जो पोर्शन होता है किसी भी बॉन्ड का वो रिटेल पर्सन के लिए होता है। ठीक उसी तरीके से इन Green Bonds में भी पाँच परसेंट तक का हिस्सा रिटेल पर्सन के लिए, मतलब आप और हम जैसे इंडिविजुअल्स के लिए। तो यहाँ पर अभी जान के रख लीजिए, ये जो Green Bonds आ रहे हैं इन Green Bonds के बेनिफिट्स और इंटरेस्ट रेट के बारे में कुछ भी तय नहीं हुआ है। यहाँ पर ये Green Bonds क्योंकि अभी हमारे देश में पहली बार इशू किए जा रहे हैं सरकार की तरफ से, तो अभी सरकार ये ट्रायल ले रही है कि यहाँ पर जो बड़े-बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं वो कितना यील्ड यानी इंटरेस्ट रेट का डिमांड करते हैं। इसके अलावा जो हमारे देश में आप और हम जैसे लोग हैं जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं अपने पैसे को बॉन्ड्स में, उनके लिए हो सकता है बेनिफिट आने वाले समय में निकाला जाए। यहाँ पर अभी क्योंकि मार्केट में कोई भी बॉन्ड्स नहीं है, जो ये बता पाएंगे कि यहाँ पर कितना इंटरेस्ट मिलेगा। यहाँ पर क्योंकि ये पहली बार इशू किए जा रहे हैं, इसलिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा ये जानने के लिए कि यहाँ पर कितना इंटरेस्ट मिल रहा है। यहाँ पर जैसे देखिए, इसका जो ऑक्शन डेट है वो 25 तारीख को कंप्लीट किया जाएगा। उस डेट में पता चलेगा कि यहाँ पर यील्ड के हिसाब से कितना रिटर्न जनरेट हो रहा है। नॉर्मली अभी जो गवर्नमेंट बॉन्ड्स का यील्ड है वो डेटेड सिक्योरिटीज़ में सेवन परसेंट तक का रिटर्न है। ये थोड़ा सा चेंज भी हो सकता है, सेवन पॉइंट टू भी हो सकता है। यहाँ पर उस अकॉर्डिंग ही इन बॉन्ड्स का भी यील्ड डिटरमाइन होगा। यहाँ पर मेरे हिसाब से पर्सनली आप मुझसे पूछोगे तो मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ कि यहाँ पर जो यील्ड जनरेट होगा वो थोड़ा सा ज़्यादा होगा। जैसे कि मान लेते हैं अगर पाँच साल के गवर्नमेंट बॉन्ड का यील्ड लगभग छः परसेंट है तो इस गवर्नमेंट बॉन्ड का यील्ड आपको हो सकता है देखने को मिले सिक्स पॉइंट वन या फिर सिक्स पॉइंट टू परसेंट। इसके अलावा मान लेते हैं सरकार चाहती है कि यहाँ पर पैसा आए, तो इसके लिए हो सकता है इस स्कीम को थोड़ा सा पॉपुलर किया जाए सरकार की तरफ से। जैसे कि Sovereign Gold Bonds को पॉपुलर किया गया था टैक्सेशन बेनिफिट देकर, इसके अलावा 2.5% का इंटरेस्ट देकर। तो उस तरीके से हो सकता है आने वाले समय में Green Bonds में भी टैक्स बेनिफिट दिया जाए। अब ये चीज़ तो एकदम कंफर्म नहीं है अभी, तो थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा कि क्या आउटकम निकल कर आता है इस इशू के बाद। यहाँ पर अगर आप इन्वेस्ट करना चाहेंगे तो मैं आपको बोलूँगा आप 25 तारीख का वेट करिए। इसके बाद दोबारा से 9 फरवरी को एक और ग्रीन बॉन्ड्स इशू होगा, उस समय तक आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पर इन्वेस्ट करने से क्या बेनिफिट है। नॉर्मली अगर मुझसे आप पूछोगे तो ये जो Green Bonds है इसमें अभी आप बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस को अपना पैसा लगाने दो, जैसे कि बैंक्स हो गए, एलआईसी हो गया, उन सबको आप अपना पैसा लगाने दो। अभी आप इससे दूर ही रहो, ये मैं आपको सजेस्ट करूँगा। ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये एकदम मार्केट में नया कॉन्सेप्ट है, इसलिए अभी आप दूरी बना के रखो अगर आप इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हो। इसके अलावा चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखो, जैसे ही कुछ अपडेट आता है तो इस चैनल पर आपको इसके रिलेटेड अपडेट मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको डिटेल समझ में आ गए होंगे, नॉलेज पर्पज़ से भी और इन्वेस्टमेंट पर्पज़ से भी। अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट करें वीडियो के नीचे, यहाँ पर आपके सवाल का जवाब जरूर दिया जाएगा।